किर्लोस्कर का इंजन दो सिलेंडर को कंप्रेसर किस तरह बनाएँ और अधिक हवा बनाएँ, इसकी पूरी जानकारी देने वाला हूँ मैं आपका भाई GopiRamVIP. दोस्तों मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलो चलते हैं वीडियो को और दिखाता हूँ आपको पूरी जानकारी। दोस्तों मैंने ये कंप्रेसर किस तरह बनाया है उसकी पूरी जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों एक सिलेंडर हवा बनाता है और एक सिलेंडर इसका स्टार्ट रहता है। दोस्तों इसकी पूरी डिटेल, पूरी जानकारी वीडियो को पूरा देखिए, फिर आपको समझ आने वाला दोस्तों, वरना वैसे मत करना कि हमें समझ नहीं आया। ये पाँच मिनट के अंदर डेढ़ सौ पॉइंट हवा बनाएगा दोस्तों, डेढ़ सौ पॉइंट हवा, उससे ऊपर ही बनाएगा, कम नहीं बनाने वाला दोस्तों। मेरे पास ये सोलह का इंजन है, <clears throat> मैंने इसका चूल्हा खोल दिया दोस्तों, देख पा रहे हो ये सोलह हॉर्स पावर का इंजन है। मैंने इसका चूल्हा खोल कर और दो इसमें दो पुश राड होती है जो टेप के नीचे लगी होती है, मैंने दोनों ही निकाल दी दोस्तों। ये आप देख पा रहे हो, एक ये निकाल दी और दूसरे मैं निकालने वाला हूँ। ये देखो दोस्तों, मैंने दूसरी भी निकाल ही दी। <clears throat> दोस्तों पुश राड निकालने के बाद क्या करना है, आपने वैसे जैसा चूल्हा खोला था वैसे उसको फिट कर देना दोस्तों। और उसको फिट करने के बाद दोस्तों फिर मैं आपकी आगे की जानकारी बताने वाला हूँ। दोस्तों उसको फिट करने के बाद आपने जैसे खोला था उसी तरह आपने कस देना आराम से। और कईयों भाई के पास एयर कूलर इंजन होता है और कईयों भाई भाई लोगों के पास पानी वाला इंजन होता है। दोस्तों इंजन दोनों ही बढ़िया है दोस्तों, दोनों में सेफ्टी बढ़िया है। पानी वाला थोड़ा कम गर्म होता है, ये एयर कूलर थोड़ा ज़्यादा गर्म होता है दोस्तों। फिर मैंने क्या किया, जो इसका बा जो एयर कैलेंडर जिसमें लगा होता है उसी का बाल मैंने पिस्टन टॉप पर कर कर और इसके जो ऊपर वासल लगी उसके ऊपर दो काटर लगी होती है दोस्तों। वासल के ऊपर दो काटर लगी होती है, मैंने एक काटर निकाल कर और इसका नीचे जो नीचे स्प्रिंग लगा होता है बाल के नीचे, वो मैंने दोनों ही निकालने दोस्तों, क्योंकि वो अधिक हार्ड है। ये देखो मैंने उसकी वासल निकाल दी ऊपर वाली और इसके नीचे दो स्प्रिंग है जो पूरे हार्ड है, उनको दोनों को निकालना दोस्तों। क्यों निकालना ये देख पा रहे हो, इनको निकालना पड़ेगा और इनकी ये दूसरा नरम स्प्रिंग लगाना पड़ेगा दोस्तों। नरम नरम स्प्रिंग कई बार मिल जाता है, नहीं मिलता तो आप जो महिंद्रा गाड़ी होती है उसके जो ब्रेक होता है, <clears throat> ब्रेक में ये व्हील सिलेंडर लगा होता है चक्के के अंदर, इसके अंदर ये स्प्रिंग मिल जाता है। और जो मिस्त्री मार्केट में ये आप स्प्रिंग पा सकते हैं आराम से। और इसका मैंने साइज मीडियम साइज़ इससे साइज़ कर दिया, जैसे कि बाल <clears throat> को हम दबाते हैं तो नॉर्मल उंगली से बाल दबता है दोस्तों। इस तरह का मैंने ये स्प्रिंग नरम लगाकर और जैसे मैंने खोला था ये वासल लगाकर और मैंने इस ऊपर काटर दोबारा फिट कर रहा हूँ दोस्तों। आप देख पा रहे हो इसके ऊपर मैं दोबारा वैसे जैसे खोला था मैंने उसी तरह फिट कर दिया और उंगली से दबा के देख रहा हूँ, एकदम नॉर्मल दब रहा दोस्तों। तो दोस्तों ये फार्मूला करने के बाद आपको मैं इधर साइड की तरफ दिखा रहा हूँ, एक इंजन इसका पंप काम कर रहा है और दूसरा इसका पंप है जो बंद पड़ा है, आप देख पा रहे हो। ये इसका जो इंजन स्टार्ट होता है, ये उसका पंप है और ये फ़िल्टर लगा है और ये वाला पंप इसका बंद है दोस्तों। अगर वीडियो थोड़ा कम आपको लगे, ये देखो दोस्तों, ये एयर एयर कैलेंडर और साइलेंसर भी मैंने दोनों तरफ से खोल दिए हैं और जो इंजन स्टार्ट होता है उसका साइलेंसर लगा है, एयर एयर कैलेंडर लगा है। <coughs> उसके बाद दोस्तों आप देख पा रहे हो कि जो जहाँ पर नोज़ल लगी हो, लगी होती है वहाँ पर मैंने नोज़ल के ऊपर ये पाइप, लोहे की पाइप या तो बनवा लो आप, वरना बन बनाई भी मिल जाती है। और ये नोज़ल के जो नोज़ल होती है उसको मैंने आर पार सुराख निकाल दिया और उसके ऊपर मैंने एक चूड़ी वाली वाशर वेल, नट वेल्डिंग कर कर ऊपर उसके ऊपर ये वो जो पाइप देख रहे हो वो कस दी। और ये जो आप देख रहे हो नोज़ल के नीचे कप लगा होता है, इसके अंदर अपने एक फार्मूला और करना पड़ेगा। इसके अंदर एक हार्ड स्प्रिंग और एक गोली डालनी पड़ेगी दोस्तों। जिसमें मेरे पास ये बड़ी गोली है और एक हार्ड स्प्रिंग हो। ये हार्ड स्प्रिंग आपको कहाँ मिलेगा? ये जैसे स्पेयर पार्ट की दुकान पर आपको आसानी से मिल जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों पहले मैंने चेक किया, मैंने इसको पानी डाल के कहीं ये लीक तो नहीं, पर ये लीक नहीं है। लीक होना भी नहीं चाहिए दोस्तों, लीक होगा तो हवा लीक होगी। ये गोली लगाने वाले मैंने हार्ड स्प्रिंग जो उसमें अंदर डाल दिया है। और अब मैंने जैसे खोला ऊपर से नोज़ल के आर पर सुराख निकाला, उसके नीचे मैंने ये कस दिया। इसके अंदर जो नोज़ल लगी दोस्तों वो सब निकल गई और आर पार इसमें सुराख निकाल दिया। और ऊपर मैंने बताया आपको पाइप, मैंने एक बेंजू लगाकर पाइप फिट कर दिया और इसमें मैं अब नोज़ल कस रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों अगर आपको ये नोज़ल वाला सिस्टम समझ ना आया तो मुझे कमेंट कर मैं ज़रूर बताने वाला हूँ आपको। अब देख लो मैंने दोस्तों ऊपर से पाइप कस दिया और जो जहाँ से डीजल वाली पाइप लगती है वहाँ से मैंने ये सुराख बंद कर दिया और इसको मैंने जैसे नोज़ल कसते उसी तरह कस दिया है और उसके ऊपर मैंने ये पाइप लगा दी। दोस्तों मैंने पाइप बनाई है, इसके बेंजो दोनों मैंने यूज़ ले लिए और ये लोहे की पाइप मिल जाती है मार्केट से, मैंने लेकर और लगा दी। उसके ऊपर स्प्रिंग जो पाइप दिख रहा है ये सिल्वर की तार मैंने इसके ऊपर लपेटी है। आप दोस्तों देख पा रहे हो इस तरह मैंने ये सिस्टम बनाया। इंजन की दूरी और टंकी की दूरी लगभग ढाई फुट तीन फुट है। आप इसे ज़्यादा भी कर सकते हो, इसे कम नहीं कर सकते। और मेरे पास 500 पाउंड की टंकी है।